आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, हमारे सामने क्वेश्चन दिया हुआ है। क्वेश्चन पूछा हुआ है who are the internal users of accounting information. Who are the internal users कौन होते हैं जो accounting information को यूज करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम समझते हैं कि इंटरनल यूजर्स का मीनिंग क्या होता है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे सबसे पहले इंटरनल यूजर्स कि इंटरनल यूजर्स का ही मीनिंग क्या होता है। फिर हम देखेंगे कि वो कौन लोग होते हैं। देखिए, who have direct interest, internal users कौन से होते हैं जिनका डायरेक्ट इंटरेस्ट होता है किस चीज में। Who have direct interest, who have direct direct interest, direct interest in the business. Direct interest होता है इन द बिजनेस। अब डायरेक्ट इंटरेस्ट का मतलब क्या है कि यहाँ पर हम सेकंड पॉइंट में डाल देते हैं, ये हम लिख देते हैं फर्स्ट पॉइंट था who have direct interest in the business, second लिख देते हैं who are involved in, यहाँ पर हम लिखते हैं who directly involved in managing and operating the business. Directly involved का मतलब क्या हो गया, managing and operating the business. वो क्या करते हैं, या तो बिजनेस को मैनेज करते हैं, managing and operating the business, managing and operating the business, जो मैनेज कर रहे होते हैं या बिजनेस को क्या कर रहे होते हैं, चला रहे होते हैं, ऑपरेट कर रहे होते हैं, काम देख रहे होते हैं, तो वो कौन हो जाते हैं, मैनेजिंग एंड ऑपरेटिंग भी क्या होते हैं, इंटरनल यूजर्स होते हैं। अब हमसे पूछा हुआ है वो कौन से होते हैं, उनके एग्जाम्पल्स दीजिए, कौन होते हैं। तो देखिए एग्जाम्पल लिखते हैं हम। सबसे पहले आ जाते हैं ओनर्स, जो बिजनेस के अंदर पैसे लगाते हैं, वो डायरेक्ट होते हैं, डायरेक्ट इंटरेस्ट होता है। दूसरा कौन होता है, मैनेजमेंट। मैनेजमेंट की जो टी टॉप लेवल होते हैं वो पूरा देखते हैं कि इंटरनल यूजर्स होते हैं। थर्ड कौन होता है, जैसे अगर कोई पार्टनरशिप फर्म है तो वहां पर कौन होंगे, पार्टनर्स होंगे। और फोर्थ हम एग्जांपल ले सकते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, तो यहाँ पर लिख सकते हैं डायरेक्टर्स। डायरेक्टर्स का मतलब क्या हुआ, जो बिजनेस को डायरेक्ट करते हैं, तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होते हैं, उनका भी क्या होता है, डायरेक्ट इंटरेस्ट होता है, डायरेक्ट इंटरेस्ट होता है उनका बिजनेस में, और वो क्या करते हैं, बिजनेस की एक्टिविटीज को मैनेज करते हैं और उसको चलाने में हेल्प करते हैं, बिजनेस को ऑपरेट करते हैं। आई होप आप सभी को समझ में आया होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।